हेलो दोस्तो आप लोग का स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल जीके हिंदी नॉलज में आज की इस वीडियो में आप लोग को संगठन का नाम क्या है उसका मुख्याले कहा है और अस्थापना कब हुआ था उसके बारे में बताने वाला हूँ तो सबसे पहला संगठन है रेड क्रॉस संगठन इसका मुख्याले जीनोबा में है जो की सूरिज़यर लेंड में पड़ता है इसका अस्थापना 1863 हिसी में हुआ था दूसरा संगठन का नाम है अंतरास्ट्रिये दूर संचार संगठन ITU इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना 1865 हिस्वी में हुआ था तीसरा संगठन अंतरास्ट्रिये स्रम संगठन ILO इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसका अस्थापना जो है 1990 हिस्वी में हुआ है चोथा संगठन का नाम है अंतराश्रिय मानवी मान की करन संगठन ISO इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना 1947 इसमें हुई थी पांचमा संगठन विश्व स्वास्थे संगठन डावलु हो इसका भी मुख्याले जिनोबा में है और इसकी अस्थापना 1948 में हुई थी चप्ठा संगठन विशुव मौसम विज्यान संगठन इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना उनीसापचास इसमें हुई थी साथमा संगठन सैयुक्त राष्टर सर नार्थरी उच्चायुक्त UNHCR इसका भी मुख्याले क्या है जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना 1950 इसमें हुई थी आठमा संगठन विसुबॉधिक संपदा संगठन WIPO इसकी भी मुख्याले जो है वो भी जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना 1960 इसमें हुई है नॉमा संगठन विसुबॉधिक संगठन WTO इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसका जो अस्थापना हुआ था 1995 इसमें हुआ था दसमा संगठन इसका भी मुख्याले जिनोबा में ही है और इसकी अस्थापना 2006 में हुई थी अब एक आरव एक आर्मा संगठन का नाम है अंतरास्थिये ओलंपिक संवीती इसका जो मुख्याले है वो लुना से लुसाने जो की सुर्जिया लेंड में ही है बाकी सब कहां था जिनोबा में था ये कहां है लुसाने है जो की सुर्जिया लेंड में ही है इसकी अस्थापना 1894 इसवी में हुई थी बार्मा संगठन विस्व वन्नेजीव कोस डाबलू डाबलू एफ इसका मुख्याले जो है ग्लेंड में है जो की सुर्जिया लेंड में ही है इसकी अस्थापना 1961 इसवी में हुई थी अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे